नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Tricky tricks में और मैं हूं सारिका। तो आज की इंपॉर्टेंट वीडियो होगी इंपॉर्टेंट टॉपिक regulating act के ऊपर। Regulating act क्या है ये जानने से पहले ये समझ लेते हैं कि ये भारत में क्यों आया, यानी कि इसकी पृष्ठभूमि को समझ लेते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम सभी जानते हैं कि सोलह सौ ईस्वी में भारत में एक कंपनी व्यापार करने के लिए आती है जिसे हम ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के नाम से जानते हैं। इस कंपनी ने इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ से आज्ञा पत्र प्राप्त करके पंद्रह वर्षों के लिए भारत पर व्यापार करने का एकाधिकार प्राप्त कर लिया था। एकाधिकार मतलब अब ब्रिटेन से कोई भी कंपनी इस कंपनी की प्रतिद्वंदी के रूप में भारत में व्यापार करने नहीं आएगी। इस एकाधिकार के बदले कंपनी ब्रिटिश सरकार को चार लाख पाउंड प्रति वर्ष देती थी। तो ब्रिटिश सरकार को भी कहीं ना कहीं इस कंपनी से फायदा हो रहा था। यूं तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापारिक संस्था थी, व्यापार करने के उद्देश्य से भारत में आई थी, लेकिन जो इसके कर्मचारी हैं वे भारत में व्यापार करने के साथ साथ भारत की राजनीति में भी हस्तक्षेप करने लगते हैं। उनका इंटरेस्ट भारत की राजनीति की तरफ जाने लगता है। इसी के क्रम में सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध व सत्रह सौ चौसठ में बक्सर के युद्ध में विजय प्राप्त करने के बाद अंग्रेजों की भारत पर शासन करने की जो मंशा थी वह और भी ज्यादा प्रबल हो जाती है। सत्रह सौ पैंसठ में बंगाल, बिहार व उड़ीसा के क्षेत्र कंपनी के अधीन हो जाते हैं और कंपनी इन क्षेत्रों पर अपना प्रशासन शुरू कर देती है। चूंकि ये कंपनी एक व्यापारिक संस्था थी तो इसमें सभी व्यापारी थे। व्यापारियों का एक माइंडसेट होता है कि उन्हें हमेशा प्रॉफिट चाहिए, मुनाफा चाहिए कैसे भी व्यापार में। लेकिन जब बंगाल, बिहार व उड़ीसा कंपनी के अधीन हो जाते हैं, यहाँ इन्हें अपनी सत्ता चलानी पड़ती है। ईस्ट इंडिया कंपनी के जो अधिकारी थे उनका प्रशासन में कोई अनुभव नहीं था, वे व्यापारी थे, उन्हें मुनाफा चाहिए था, तो उन्होंने बंगाल, बिहार व उड़ीसा में टैक्स वसूलना शुरू कर दिया प्रॉफिट कमाने के लिए। यहाँ तक कि जब सत्रह सौ उनहत्तर में बंगाल में अकाल पड़ा तब तब भी उन्होंने टैक्स वसूलने की पद्धति को नहीं छोड़ा और वे टैक्स वसूलते रहे, जिससे कि जनता भूखों तड़प तड़प के मरती रही। ईस्ट इंडिया कंपनी को भी व्यापार में काफी नुकसान हुआ। जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वे बंगाल में प्रशासन को अच्छी तरीके से नहीं चला पाती है। इधर सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर तक प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध अंग्रेजों ने मैसूरों के साथ छेड़ दिया, जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी का काफी धन खर्च तो होता है लेकिन उसका निष्कर्ष कोई नहीं निकलता। इधर कंपनी में भ्रष्टाचार इतना ज्यादा फैल गया था कि जो कंपनी के कर्मचारी थे वे तो मालामाल हो रहे थे, लेकिन जो कंपनी का कोष था वह खाली होता जा रहा था लगातार। तो इन सभी कारणों और वित्तीय संकट को देखते हुए आखिरकार बात यहाँ तक पहुंच जाती है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को ब्रिटिश सरकार के सामने दस लाख पाउंड के लोन लेने की सिफारिश करनी पड़ती है। ठीक, तब ब्रिटिश सरकार ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को डूबने नहीं देना चाहती थी, क्योंकि भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने प्रशासनिक कार्य शुरू कर दिए थे, जिसे देखते हुए ब्रिटिश सरकार को ऐसा लगता है कि वे भारत को एक औपनिवेश के रूप में देख सकते हैं। अब ब्रिटिश सरकार भारत की सत्ता को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में नहीं छोड़ना चाहती। तब वह कंपनी को लोन देने के लिए राजी तो हो जाती है, लेकिन एक शर्त रखती है कि हम एक अधिनियम पारित करेंगे, आपको उसी के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा। तब कंपनी को ब्रिटिश सरकार की बात माननी पड़ती है, क्योंकि अंग्रेजों को पैसे चाहिए कंपनी को चलाने के लिए।
उसी क्रम में भारत में एक एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर में Regulating act पारित किया जाता है। अब आप यहाँ देखेंगे कि ब्रिटिश सरकार कंपनी के माध्यम से अप्रत्यक्ष रूप से भारत पर अपना स्वामित्व स्थापित करना शुरू कर देती है। चलिए अब जानते हैं कि Regulating act में क्या क्या प्रावधान दिए गए थे। तो जब Regulating act भारत में पारित होता है उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री लॉर्ड नॉर्थ थे। ठीक है, कौन थे प्रधानमंत्री? Lord North. Regulating act के तहत भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को विनियमित या नियंत्रित करने के लिए ब्रिटिश सरकार द्वारा उठाया गया यह पहला कदम था। यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी के कार्यों को रेगुलेट करने के लिए एक्ट लाया गया, Regulating act. अब इनडायरेक्टली ब्रिटिश सरकार जो थी वो ईस्ट इंडिया कंपनी पर नजर रख रही थी, उसके कार्यों पर नजर रख रही थी, उसके कार्यों को कंट्रोल कर रही थी। इस एक्ट के तहत कंपनी के प्रशासनिक व राजनीतिक कार्यों को मान्यता प्राप्त हुई। Regulating act के तहत ही भारत में केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी गई। कैसे, आइए समझते हैं। तो उस समय भारत में तीन प्रेसिडेंसी थी, मद्रास प्रेसिडेंसी, बम्बई प्रेसिडेंसी व बंगाल प्रेसिडेंसी। हर प्रेसिडेंसी का एक एक गवर्नर हुआ करता था। इस एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाने लगता है। बंगाल का पहला governor general Lord Warren Hasting बनता है। ठीक है, और मद्रास प्रेसिडेंसी व बम्बई प्रेसिडेंसी को बंगाल प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया जाता है। यानी कि अब मद्रास प्रेसिडेंसी के गवर्नर व बम्बई प्रेसिडेंसी के गवर्नर जो है वे बंगाल प्रेसिडेंसी के गवर्नर जनरल को रिपोर्ट करेंगे। यानी कि अब कोई भी निर्णय गवर्नर जनरल की अनुमति के बिना नहीं लिया जा सकता। ठीक है, गवर्नर जनरल की सहायता के लिए एक कार्यकारिणी परिषद ब्रिटिश सरकार के द्वारा नियुक्त की गई, जिसमें चार सदस्य होते थे। चार सदस्य व गवर्नर जनरल मिलकर किसी भी मामले, चाहे वह राजस्व, नागरिक व सैन्य मामले हों, इन सब पर बहुमत से निर्णय ले सकते हैं। इस एक्ट के तहत गवर्नर जनरल के पास अलग से कोई भी पावर नहीं है, वह अपनी कार्यकारिणी परिषद के साथ मिलकर बहुमत से निर्णय कर सकता है। कंपनी का एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता था जिसमें चौबीस सदस्य होते थे। ये एक साल के लिए चुने जाते थे। ठीक है, लेकिन जब ये एक्ट पारित होता है, Regulating act, इसके बाद ये चौबीस सदस्य जो है वे चार साल के लिए चुने जाने लगे सदस्य, और इन सदस्यों के पच्चीस प्रतिशत जो सदस्य थे वे हर साल रिटायर होते थे, उनकी जगह नए सदस्यों को नामित किया जाता था। अब जानते हैं कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की नियुक्ति क्यों की गई थी, ये क्या कार्य करते थे। तो हमने आपको बताया कि बंबई व मद्रास के जो गवर्नर थे वे बंगाल के गवर्नर जनरल के अधीन हो गए थे। यानी कि अब बंबई और मद्रास के जो गवर्नर पहले स्वतंत्र रूप से निर्णय लिया करते थे, अब ऐसा नहीं कर सकते। अब उनको रिपोर्ट करना पड़ेगा गवर्नर जनरल को किसी भी मुद्दे पर निर्णय लेने के लिए। ये लोग आपस में मिलकर उस मुद्दे पर बहुमत के आधार पर निर्णय करेंगे। निर्णय के बाद जो भी रिपोर्ट होगी गवर्नर जनरल उसको बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को सौंपेंगे। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर उस निर्णय को ब्रिटिश संसद के समक्ष या ब्रिटिश सरकार के समक्ष प्रस्तुत करेगी। तो ये काम था बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का। इस एक्ट के तहत सत्रह सौ चौहत्तर में kalkatta में एक उच्चतम न्यायालय स्थापित किया जाता है। बहत्तर में ये आता है, अगले साल सत्रह सौ चौहत्तर में उच्चतम न्यायालय की स्थापना kalkatta में कर दी जाती है, जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति होती है व अन्य तीन न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है। जो मुख्य न्यायाधीश थे वे थे सर एलिजा इम्पे, कई बार पूछ लिया जाता है। जो अन्य तीन न्यायाधीश थे वे पहले थे चैम्बर्स, लेमेंस्टर और हाइड। ठीक, चूंकि कंपनी में भ्रष्टाचार काफी फैला हुआ था तो भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए तो इसके तहत कंपनी के कर्मचारियों का निजी व्यापार करना प्रतिबंधित कर दिया गया था। किसी भी प्रकार का उपहार या रिश्वत या फिर पारितोषिक लेना मना कर दिया गया था और कर्मचारी ऐसे कार्य ना करें, इसके लिए इन्होंने कर्मचारी के वेतन में वृद्धि कर दी थी। तो ये कुछ प्रावधान जो Regulating act में दिए गए थे। अब Regulating act के दोषों को देख लेते हैं। इतना सब कुछ होने के बाद भी यह Regulating act दोषपूर्ण था। क्या वजह थी तो देखते हैं। गवर्नर जनरल को अपनी काउंसिल के बहुमत के अनुसार कार्य करना पड़ता था, जिससे कि गवर्नर जनरल को निष्क्रिय रहना पड़ता था। बंगाल का गवर्नर जनरल व मद्रास और बंबई के जो गवर्नर थे उन दोनों के बीच संबंध जो था वो व्यवहारिक नहीं था, दोषपूर्ण था। मद्रास व बंबई के गवर्नर थे वे अभी भी चाहते थे कि वे स्वतंत्र रूप से निर्णय कर सकें, वे नहीं चाहते थे कि वे किसी के अधीन कार्य करें। अगला है कि गवर्नर जनरल और सुप्रीम कोर्ट के अधिकार क्षेत्र भी अस्पष्ट थे। इस एक्ट के तहत ये नहीं बताया गया था कि, कि किस क्षेत्र में गवर्नर जनरल निर्णय करेंगे व किस क्षेत्र में सुप्रीम कोर्ट निर्णय करेगी। अभी एक Regulating act का महत्वपूर्ण दोष था। उसके बाद भ्रष्टाचार पर नियंत्रण नहीं लगाया जा सका, चूंकि वेतन में वृद्धि तो की गई और रिश्वत, पारितोषिक, उपहार वगैरह पर प्रतिबंध भी लगाए गए, लेकिन लेकिन जो भ्रष्टाचार था उस पर पूरी तरीके से प्रतिबंध नहीं लगाया जा सका। Regulating act के दोषों को दूर करने के लिए एक नया एक्ट लाया जाता है सत्रह सौ चौरासी में, पिट्स इंडिया एक्ट के नाम से जानते हैं उसको। उसे हम अगली वीडियो में कवर करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank.